Hello my friends, welcome to Computics lab. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारे केस में देखिए यहाँ पे एक ड्राइव है, एच ड्राइव, जिसकी आइकन्स आप देख सकते हैं कि डिफ़ॉल्ट आइकन के जैसी वो नहीं लग रही होगी आपको, जैसे कि हमारे केस में अदर ड्राइव जो Windows 10 के ऊपर आपको अपने भी लैपटॉप में दिखती है, ओके, या कंप्यूटर में। तो अगर आप किसी भी ड्राइव के प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक भी ऑप्शंस नहीं होती है जहाँ पे आप अपने ड्राइव के आइकन को डिफ़ॉल्ट चेंज कर सके। अगर आप कस्टम में भी जाएंगे तो यहाँ पे रीस्टोर डिफ़ॉल्ट एक ऑप्शन मिलती है, बट आप इसे जब रिफ्रेश करेंगे अपने माई कंप्यूटर के अंदर तो ये चेंज नहीं हो पाती है, इसकी जो DefaultIcon होती है, ओके। तो DefaultIcon की जो ऑप्शन है Windows 10 के ऊपर, वो आपको ड्राइव के प्रॉपर्टीज में किसी भी टैब के अंदर आपको देखने को नहीं मिलती है, और आपको ये बहुत ही ऑकवर्ड लगती है कि हम इस आइकन को कैसे डिफ़ॉल्ट के रूप में चेंज करें, जैसे हमारे केस में जी ड्राइव के ऊपर। तो मैं यहाँ पे एक सजेशन देने वाला हूँ कि आपको जाने हैं रजिस्ट्री पाथ में, ओके। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रजिस्ट्री किस तरह से ओपन करने हैं। बस आप ये देखिए, ये जो है लाइन रजिस्ट्री पाथ है, बस इसे आप कॉपी करें और ये जो रजिस्ट्री पाथ है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा डिटेल्स, जहां से आप सिंपली इसे कॉपी पेस्ट कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के ऊपर भी, ओके। और ये जो थ्री स्टेप्स हैं नोट्स, इसे भी जरूर अपने दिमाग में रखें, क्योंकि समटाइम्स किसी कंप्यूटर में ये अगर अवेलेबल नहीं होती है तो आपको की बनानी पड़ती है। यहाँ पे आपको जाने हैं रजिस्ट्री एडिटर के अंदर, और रजिस्ट्री एडिटर बस आपको रन पे लिखने हैं reg edit, okay. Reg edit में जो मैं पाथ कॉपी किया था नोटपैड से, बस आप इसे रजिस्ट्री एडिटर के अंदर पेस्ट कर दे और इंटर की प्रेस करें। जैसे ही आप रजिस्ट्री की कॉपी पेस्ट करेंगे और इंटर की प्रेस करेंगे तो आप डायरेक्टली उस पाथ पे पहुंच जाएंगे जहां आपको आने हैं, ओके। यहां पे देखिए हमारे केस में जो H ड्राइव है, H लेटर है ड्राइव की, आपके केस में कुछ भी हो सकती है जो भी drive letter में इशू आ रही है, तो बस आप इसे एक्सपेंड करें। अगर आपका DriveIcon यहाँ पे की नहीं बनी हुई होगी तो आपको सिंपली की बनाने हैं, और DriveIcon के अंदर जो भी की, जो आपका H, जो हमारे केस में H ड्राइव है, तो हम यहाँ पे H नाम का जो है की बनाए हैं, आप, आपके केस में अदर ड्राइव भी हो सकती है, और इसके अंदर सब की बनाने हैं DefaultIcon, ओके। ये जरूर डिटेल्स जो है आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डिफ़ॉल्ट की जो वैल्यू है इसे ब्लैंक रखने हैं। समटाइम्स ये किसी प्रोग्राम के साथ एसोसिएट हो जाती है, जिसके कारण आपको ड्राइव की जो आइकन है वो डिफ़ॉल्ट रूप से नहीं दिखती है। सो डिफ़ॉल्ट की जो वैल्यू होनी चाहिए DefaultIcon के अंदर, ये ब्लैंक होनी चाहिए। जैसे आप एफ ड्राइव के केस में, आई ड्राइव के केस में देख सकते हैं कि जो DefaultIcon की वैल्यू है वो या तो ब्लैंक या वैल्यू नॉट सेट होनी चाहिए। और जैसे ही आप माई कंप्यूटर के अंदर रिफ्रेश करेंगे तो आपकी जो DriveIcon है वो डिफ़ॉल्ट रूप में कन्वर्ट हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो याद रखें ये जो नोटपैड की डिटेल्स है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जहां से आप ये थ्री स्टेप को भी फॉलो करें और समटाइम्स किसी कंप्यूटर में अगर की नहीं है तो आपको ये थ्री स्टेप्स के द्वारा वो की क्रिएट करने पड़ेंगे। ओके, तो इस तरह की शानदार टेक्निकल प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स वाली वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।